हेलो दोस्तों वेलकम टू ओनलाइन इस्टीपॉइंट दोस्तों इस वीडियो आपके लिए एक मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक लेकर आयों जो भारत के प्रमुख आयोग है उनके जो बरतमान चेर्मैन है सारे इस वीडियो हम देखेंगे काफी इंपोर्टन टॉपिक है इस टॉपिक से हर एक्जाम में लवक दो से तीन कुश्चन पका पूछा आता है चाहे कोई गौर्ण एक्जाम हो तो अब इस वीडियो को पूरा देखिए गलास तक यह देखिए पूरे जितने आयोग सारे मह अत्मूर आयोग भारत के और अरतमान चेर्में साथ ही काफी सारे एक्ष्ट्रापैक्ट भी बताऊंगा उस आयोक्सिलेटेट तो अब इस वीडियो को अंते तक देखिए आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा और आप समझ के चलिए कि इस वीडियो को देखन करके फॉलो कर सकते हैं और करेंड फेस कि वीडियो बिल्कुल खरी में देख सकते हैं और दोस्तों दिया आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट के चैनल को सब्सक्राइब जरू करने साथ में बेल आइकन प्रिस करने ताकि आपको डेली इसी तरह की वीडियो मिलती है एक की बरतम् में बरतमान अध्यक्ष कौन है तो आपको बता दे क्यों नितियाब का अध्यक्ष होता है भारत का प्रद् करते हैं और यहां पर जिंग सुपाध्मान चीला कर्वारौ मैं तो फ्रस्वान करने Сब्सक्राइब दाक्टर राजीव कुमार ऐतानल समय और सब्सक्राइब क्ञुए खेले उपाध्यक्छ गैसकर पाद्यक्षी सब्सक्राइब सब्सक्राइब एनया और नीतियायो को CEO कौन है वरतमान में ये भी बहुत महत्मूर कोश है नीतियायो को वरतमान CEO अमिताप कांथ कौन है अमिताप कांथ वरतमान में CEO है तो ये फैक्ट आपको याद रखने ठीक नीतियायो को जो अध्यक्ष है वरतमान नेयद मोदी जी पदेन अध्यक्ष उसके परविंद सकसेना ठीक है आप यहां पर संग लोग से वायक को बारेम जान लेते हैं आपको बता दे कि इसकी स्थापना हो थी UPSC के 1 अक्टूबर 1926 में UPSC के स्थापना हो थी और इसका जो हेटकॉाटर है UPSC का वो है दिली में निव डेली में इसका हेटकॉाटर है ठीक है macoon संग लोग सेवाए ओक तो वर्तमण gouvernement अद्यक्ष है अर्विंद सक्षेना जी कोस्चण no-4 लेते हैं अलसंक का आएौक के वरतमान अद्यक्ष कौन है तो अलसंक है स्थापना का भूई थी यह भी कोश्चन आप से जरूर पूचा जा सकता है इस्थापना उते 1992 में ठीक है मायनोटीज कमिशन की स्थापना उते 1992 में और यह अलपसंखक संदाय के तौर पर इसकी जो तो कौन-कौन से अलपसंखक संदाय तो वह हैं मुस्लिम, इशाई, सिख, बौध, पार्सी और आको बतादिक दोहर 14 में जैन को भी जैन संदाय को भी शामिल कर लिया गया है ठीक है अलपसंखक संदाय के तौर पर ठीक है तो यह आपको याद रखने है अलपसंखक आपको बरतमान कौन है तो प्रोफेसर धीरंद्र पाल सिंग यानि डीपी सिंग ठीक है डीपी सिंग यूजी सी अब फुल फॉर्म क्या होता है इनवर्सिटी ग्रैंट कमिशन यानि विश्विद्याल अनुदान आयोग अब इसके बारे में आपको बता देते हैं यहाँ पर यही कूशन पर आपत् ilundy यूजि और कॉलेज को अनुधान प्रदान करता है इसके लावा यह मानटा प्रदान करता है इंवर्सिटीज Gothic को जितनी इनवर्सीटीज है उनको यह मानटा के मिशन ठीक है तो अद्ध्र Ce कौन है UGC के प्रोफेसर धीरंद्र पाल सिंग है ठीक है चलिए इसके लावा दोस्तों इस वीडियो की पीडिया फाइल के लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर लीजिएगा वहाँ पे आपको पूरी पीडिया फाइल मिल जाएगी लिंक आपको कुमान अध्यक्ष यानि एटॉमिक एनरजी कमिशन एटॉमिक एनरजी कमिशन की स्थापना कभी थी यह कोशन पूछा जाएगा तीन अगस्त 1948 को ठीक है 1948 में इसकी स्थापना हुई थी थर्ड अगस्त 1948 में ठीक है चलिए और इसके जो दोस्तों फास्ट एक्जिविटी अब यहां पर विट्तायोक के बारे में आपको सारी जानकारी बता देते तो कुशन पूछा जाता है बार बार वार विट्तायोक के स्थाब न हो थी बार इती 22 नमबर 1951 को विट्तायोक की स्थाब न हो थी पहले विट्तायोक के अध्यक्ष कौण थे यह कुशन कई बार पूचा गया है केसी नियोगी जो थे पहले वित्तायोग के अध्यक्ष ठीक है केसी नियोगी और वरतमान में कौन है पंदरवे वित्तायोग के अध्यक्ष एनके सिंग है ठीक है और वरतमान वित्तायोग के अध्यक्ष अधिया है आपको पता देक वित्तायोग भाति समिधान के आर्टिकल चलिए कोश्चन नमर 10 देख लेते हैं, 21 में विधी आयोग के अध्यक्ष कौन है, न्यायमूर्ती बलवीर सिंग चौहान, 21 में लॉग कमिशन के अध्यक्ष है, विधी आयोग आपको बता दे कि विधी संबन्दी विश्यों पर महत्मूर्ण सुझाओ देने के लिए इसका गठन किया जाते हैं इस आयोग का निक्टी होती है, तो किश्यों विधी आयोग के अध्यक्ष है, न्यामूर्ती बलवीर सिंग चौहान, कोश्चन नमर 11 थे, राश्टी अनसूची जाती आयोग के अध्यक्ष, ठीक, शेडूल कास्ट कमिशन, डक्टर राम संकर कटारिया ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर अगला देख लेते हैं, राश्टी अनसूची जन जाती आयोग के अध्यक्ष कौन है, राश्टी अनसूची जन जाती आयोग के अध्यक्ष कौन है, राश्टी अनसूची जन जाती आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो राश्टी पिछड़ अबर गायोग के अध्यक्ष है नयमूर्ति वी एशोर्या ठीक है इसके लाबा थोड़ा से यहां पर हम आपको बता देते हैं कि राश्टी अनसूची जाती आयोग की स्थापना का हुई थी यह हुई थी का हुई थी 2003 में यह स्थापना पूच ले जाता है तो इस थापना आपको याद रखना है 2003 में फिनेक्स देख लेते हैं राश्टी पिछड़ा बर गायोग के ध्यक्ष कौन है नयमूर्ति वी एशोरया और यह गठीत का हुआ था इसकी स्थापना का हुई थी राश्टी पि नहीं होना है कुश्चन नंबर 14 थे राश्टी मानवा अधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है बरत्मान में जस्टिस एचल दत्तु नयमूर्ति एचल दत्तु राश्टी मानवा धिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है बरत्मान में एचल दत्तु अब राश्टी मानवा धिक में स्थापनों इसकाम रेगुलोरीटी अथर्टी आफ़ इंडिया अगला विजम कोjन है राश्टी उपफोकता विवाद निप्टान अयोगा अधेक्स कौन है न्याबूति डीकेड हैं राश्टी उपफोकता अगला बहुत महाथोर्ण है राश्टी महिला आयोग की बात करें तो इस की चद्धेंटों पर आपड़े मचिंद के मेराश्टमाइव सर्मा तो यह निख लेन के वरप्रेकार्ण क स्तूतिंख यह राधा और किसमें को ऑय दिए के केंद्री सूचनाைयोक बनाएं के सथाथा नारों act कर नहें नहें को अर्ण्यमाम नहीं है कैंने केंद्री शोचना योग किस्थापना कहो इतраш सकते कह त отпर भार院 उसलें है बार एक्टूबर सन दोहजार पांच में किंद्री सूचन आयोग की स्थापना के गई थी most important है या जितने भी मैं सन बता रहा हूं स्थापना बता रहा हूं याद रखी का अक्सर पूछ लेता है नेक्स्ट देख लेते हैं 22 नंबर कुश्चन राष्टी सतरक्ता आयोग के वर्तमान अध्यक्ष को ने शरद कुमार हैं ठीक सेंटल विजिलेंस कमीशन के वरतमान अध्यक्ष हैं सरद कुमार अब सतरक्ता आयोग की स्थापना कब हुई थी 11 फरवरी 1964 में ठीक 11 फरवरी 1964 मे 23 नंबर कोश्चन राष्टी सांखी की आयोग के द्धैक्ष होने डाक्टर राध्य विनोध बर्मन केंदरिजयल अध्यक्ष है डेवेंद्र कुमार शीक रीना कौन है देवेंद्र कुमार शेकरी भारतिय प्रतिस प्रधायोग के अध्यक्ष है लास्ट है केंद्री विद्धुत नियामा कायोग के अध्यक्ष कोन है जीवी प्रधान है केंद्री विद्धुत नियामा कायोग के अध्यक्ष कोन है जीवी प्रधान तो यह आप चीजों क क्या इसको अपने नोट में जरूर नोट करिए उसके साथ डेली वीजन करिएगा तभी याद होगी चीज़े ठीक कम सकम इसको दो से तीन वार दिन में देखिएगा और एक सब्सक्राइब करके जाएगा तो आपकी चीज़े कंठस्त हो जाएगी काफी अपडेटेड को जरूर लाइक कर लिए वहाँ पर में डेली नोट्स करेंट फेसलेट और प्रीवेसर के कोश्चन इस्टाग्राम पर शेयर करता हूं ऑनलाइन इसडी पॉइंट से फेस्बूक और आईडी पेज दोनों हैं मेरी इस्टाग्राम पेज तो आप दोनों को लाइक और फॉल पएगी बुक है ठीक है चलिए यह थे प्रहुक आयोगर उनके द्यक्स शेयर करिएगा वीडियो को थैंक्स लाट पर वाचिंग जय हिन जय भारत